नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जी हां, CHSL 2019 का टाइपिंग का जो रिज़ल्ट है वो आज अनाउंस होने वाला है। 28 फरवरी को एसएससी ने डिक्लेयर किया था कि जो CHSL 2019 का टाइपिंग का रिज़ल्ट है वो अनाउंस किया जाएगा। तो आज है 28 फरवरी। स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि आखिर कब तक जो रिज़ल्ट है, कितने बजे तक रिज़ल्ट आपका अनाउंस कर दिया जाएगा, कितने बजे तक रिज़ल्ट जो है वो अपलोड हो जाएगा साइट पे और कितने बजे तक आप लोग देख पाएंगे। उसके अलावा कि आज result आयेगा या नहीं आएगा। तो सबसे पहले मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर देता हूं कि आज result आयेगा या नहीं आएगा। देखिए, अभी तक एसएससी ने जो भी डेट दी है रिज़ल्ट को डिक्लेयर करने की, उसी डेट पे एसएससी का रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ है। तो इसमें एक परसेंट भी डाउट नहीं है कि result आज आएगा या नहीं आएगा। result आज 110% आपका result आयेगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं दूसरे क्वेश्चन की कि result कितने बजे तक आपका अपलोड होगा। देखो, अगर हम बात करें 2018 की, 2018 का जो टाइपिंग का result आया था वो 10 बजे के, रात को 10 बजे के बाद अपलोड किया गया था। ठीक है, काफ़ी टाइम के बाद। वैसे बेसिकली जो एसएससी के result आते हैं वो आपके शाम को ही आते हैं। शाम को 5 बजे से 8 बजे के बीच में एसएससी के ज़्यादातर जो result हैं वो अनाउंस किए जाते हैं। और चूँकि आज खास बात क्या है कि आज एमटीएस का भी result आने वाला है, तो CHSL 2019 का भी आएगा और एमटीएस का भी आएगा। तो 2019 वाला जो result है वो पहले आएगा और उसके बाद एमटीएस का result डिक्लेयर किया जाएगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो आपका result है वो 5 बजे से 8 बजे यानी कि 5 पीएम से 8 पीएम के बीच में किसी भी टाइम आपका अपलोड किया जा सकता है। शाम को ही आएगा बेसिकली, 5 बजे से 8 बजे के बीच में किसी भी टाइम आपका 2019 का टाइपिंग का result आ सकता है। तो जो भी बच्चे टाइपिंग के result का वेट कर रहे हैं, मेरी तरफ से उन सभी को ऑल द बेस्ट कि आपका result बहुत अच्छा है। और आप लोग ज़रूर एक बार result जब आपका आ जाए, आपका टाइपिंग क्वालिफाई हो जाए, तो एक बार 6307185699 इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट ज़रूर करिएगा और बताइएगा कि आपके कितने स्ट्रोक थे और आपका result हुआ, जिससे कि क्या होगा कि जो आने वाले जो बच्चे हैं 2020 वाले, उनको भी आपसे थोड़ा सा गाइडेंस मिल सकेगा। तो मेरी तरफ से सभी स्टूडेंट को ऑल द बेस्ट। बस मैं यही उम्मीद करता हूँ कि जल्द से जल्द आपका डीबी भी कंप्लीट हो, ज्वाइनिंग भी आपका कराया जाए। तो मेरी तरफ से आपके बेहतर भविष्य के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। result कितने टाइम तक आएगा उसके रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।